Citylive, a platform to sharing your thoughts. Citylive, a platform to sharing your thoughts.
साधर्मी भाइयों एवं बहनों को मेरा सादर जय जिनेन्द्र। मैं Nisha Jalori आज अपने सभी पूर्व सेशन से इतर एक अलग ही तरह की चर्चा, एक अलग ही तरह का सेशन लेकर आप सबके समक्ष उपस्थित हुई हूँ। ये सेशन है आत्मशुद्धि का, अहिंसा का, अपरिग्रह का, मैत्री का, तपस्या का एवं क्षमा याचना का। ये है संपूर्ण jain समाज का महाकुंभ पर्व, पर्युषण महापर्व। यह मात्र जैनों का पर्व नहीं है, बल्कि समूचे विश्व का, मानव मात्र का पर्व है, क्योंकि इसमें आत्मा की उपासना की जाती है। श्वेतांबर समाज आठ दिन तक इस पर्व को अष्टानिका के रूप में मनाते हैं, जबकि दिगंबर समाज इसको दस दिन तक दस लक्षण जी पर्व के रूप में मनाते हैं। इन दिनों पूजा अर्चना, त्याग तपस्या, व्रत उपवास में अधिक से अधिक समय व्यतीत किया जाता है। संयम, विवेक तथा अपरिग्रह के पालन का भी प्रयास किया जाता है। आज हमारी इस परिचर्चा में हमारे साथ जुड़ रहे हैं अजमेर jain समाज, अजमेर दिगंबर jain समाज की जानी मानी शख्सियत प्रोफेसर सुशील जी पाटनी। प्रोफेसर साहब वाणिज्य संकाय के विभाग अध्यक्ष होने के साथ साथ दयानंद महाविद्यालय में संगीत, साहित्यिक तथा सांस्कृतिक गतिविधियों के प्रभारी भी रहे। वर्तमान में आप jain संगीत मंडल अजमेर के संयोजक, दिगंबर jain महासमिति अजमेर के संभागीय अध्यक्ष, समाज की लगभग सभी संस्थाओं के पदाधिकारी हैं तथा समाज के सर्व परिचित तथा जाने माने भजन गायक हैं। आपने भारत में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी कई बार भक्ति संगीत कार्यक्रमों का सफल आयोजन किया है। jain समाज के लगभग सभी आचार्यों एवं मुनि महाराजों का आपको आशीर्वाद प्राप्त है। आज के इस सेशन के लिए प्रोफेसर साहब जैसी महान हस्ती हमारे साथ जुड़ रही है। हम आपका बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। कैसे हैं साहब आप?
बहुत बढ़िया निशा जी।
चलिए तो हम शुरू करते हैं आज का हमारा ये सेशन। जैसा कि हम सबको मालूम है कि पर्युषण पर्व आत्मशुद्धि का, अंतरात्मा की आराधना का पर्व है। तो प्रोफेसर साहब, सबसे पहले आप हमें यह बताइए कि किस प्रकार का आचरण कर हम इस पर्व में आत्मशुद्धि का प्रयास कर सकते हैं।
निशा जी, आपने अभी जो पर्युषण पर्व में कुछ मोबाइल्स में कॉलर ट्यून आपने सुनी होगी, उस कॉलर ट्यून के द्वारा एक तो बहुत प्रसिद्ध धुन चली कि दस धर्म का मेला लगा है, चारों तरफ है भक्तों का रेला, तप और त्याग के भाव जगा के प्रभु के चरणों में शीश नवा के, दस धर्म का मेला ये मेला, चारों तरफ है भक्तों का रेला। jain समाज के अनेक जो पर्व आते हैं, उन पर्वों में ये jain समाज का मुकुटमणि, ऐतिहासिक और पर्वाधिराज है। ये पर्वों का महाराजा है। इस पर्व में राग रंग की बात नहीं करते, खाने पीने की बात नहीं करते, डेकोरेशन की बात नहीं करते, बल्कि आत्मा की ओर हम इसमें जाते हैं। एक ट्यून भी आपने देखी होगी कि क्या करना है हमें, हमें मनुष्य जन्म मिला, अब तक किए जो पाप वो धोने का वक्त आया, भक्ति तप और ध्यान में होने का वक्त आया, आया पर्युषण आया, आ, पावन ये त्योहार आया। इस त्योहार में त्याग की बात करेंगे, संयम की बात करेंगे, आत्मविशुद्धि की बात करेंगे और अंततोगत्वा अपने मन वचन काय को पवित्र बनाते हुए सम्यक दर्शन ज्ञान और चारित्र के पथ पर आरूढ़ होते हुए अंत में हम मोक्ष को प्राप्त करेंगे। ये बहुत ऊंची भावना इस पर्व में बताई गई है। हम ये जानते हैं कि दस लक्षण आत्मा को उसके स्वाभाविक रूप में श्रृंगारित करता है। आत्मा को श्रृंगारित करने के समझने के लिए हम एक शब्द देते हैं, watch, W A T C H. अब एक एक का अर्थ अपन देखें, वॉच का क्या मतलब इन्होंने रखा है। पहले डब्ल्यू का कि वॉच योर वर्ड, अपनी वाणी पर कंट्रोल करिए।
बहुत
वॉच योर एक्शन, अपनी क्रिया पर कंट्रोल करिए।
वॉच योर थॉट, अपने विचारों पर कंट्रोल करिए। वॉच योर कैरेक्टर, अपने चरित्र पर कंट्रोल करिए। एंड what your habits, अपनी आदत पर कंट्रोल करिए। केवल दक्षिण दस लक्षण के दस दिन में ही नहीं, पर्युषण के आठ दिन में ही नहीं, बल्कि इसको पूरे जीवन काल में हम बराबर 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 अगर लागू रखें तो एक दिन ऐसा आएगा कि जब हम हमारे जो विकार हैं, जो आत्मा पे लगे हुए हैं, क्रोध मान माया लोभ और जो पांचों पाप लगे हुए हैं, वो धीरे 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 कम हो जाएंगे। अगर हम दिगंबर संप्रदाय की बात करें तो इसको दस लक्षण वर्ण का है। मतलब क्या हुआ दस लक्षण का, इसको अपन थोड़ा स्पष्ट करें। देह का मतलब हुआ दमन और सह का मतलब हुआ संसार। संसार से अपने को दमन करना है। किस चीज को दमन करनी है? जो हमारे कषाएं लगी हुई है, काम क्रोध माया लोभ, और जो हमारे पाप लगे हुए हैं, हिंसा झूठ चोरी कुशील और परिग्रह, इन सबको हम धीरे धीरे कम करेंगे। हमारे जो विकार है उसको उत्तम क्षमा मार्दव आर्जव सत्य सोच, पूजन में भी ये कहा है, क्षमा मार्दव आर्जव भाव है, सत्य सोच संयम तप त्याग उपाव है, आकिंचन ब्रह्मचर्य धर्म दस सार है, चौगति दुखते काट मुक्ति करतार है। क्या करना है अंततो गत्वा? अंततो गत्वा अगर हम अक्षर में दस लिख दें तो इस दस में से हमारा जो संसार है उसको शून्य करते जाएं, शून्य करते जाएं, शून्य करते जाएं, और क्या बच जाएगा? एक बच जाएगा। दस के बिंदी खत्म हो जाएगी और एक बच जाएगा, वो एक ही आत्मा है। अर्थात दस लक्षण में हम हमारे संसार को धीरे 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 शून्य करेंगे और आत्मा की एक आत्मा की प्राप्ति करेंगे। कहा भी है किसी ने कि पर्युषण, पर्युषण हमें जगाने आता है, ये पर्व हमें राह लगाने आता है। प्रतिवर्ष जीवन के द्वार पर यह आत्मा की मोह नींद भगाने आता है। बरसों से कि हम अनंत काल से इस आत्मा को मोह के नींद में रखे हुए हैं। धीरे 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 कम से कम इस पर्व में हम ऐसा करें कि ये हमारी आत्मा को विशुद्धि की ओर ले जाए, इसलिए इसे आत्म विशुद्धि का पर्व कहा है।
बहुत सही कहा आपने, watch your thoughts, character and action. अगर सभी लोग इसको फॉलो करें तो आत्मशुद्धि बिल्कुल हो सकती है सबकी। तो अब आगे बढ़ते हुए मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज विश्व को हिंसा, आतंक, बैर भाव, आपसी द्वेष, भ्रष्टाचार जैसी अनेक बुराइयों ने अपनी बेड़ियों में जकड़ रखा है। ऐसे में महावीर स्वामी की शिक्षाएं, अहिंसा परमो धर्म, जियो और जीने दो, आज बहुत ही प्रासंगिक हो चली हैं। तो कहते हैं पर्युषण अहिंसा का, मैत्री का भी पर्व है। इस बारे में आपका क्या ख्याल है प्रोफेसर?
बिल्कुल बराबर है। जब सारे विकार अपनी आत्मा से हट जाएंगे और अकेली आत्मा बच जाएगी तो निश्चित है कि हमारा मैत्री भाव, विश्व मैत्री एकदम स्थापित हो जाएगी, जो कि पर्युषण के द्वारा हम स्थापित कर लेते हैं। इसके संबंध में मैं आपको बताऊं कि पर्युषण में ऐसा कुछ इंतजाम हो जाए, पर्युषण में ऐसा कुछ इंतजाम हो जाए कि सारा जीवन आत्मा के नाम हो जाए। धन, शरीर, संसार को तो हमने खूब संभाला, अब आत्मा के लिए कुछ काम हो जाए। और बिना अहिंसा के आत्मा की उन्नति की हम सोच भी नहीं सकते, बिना सत्य के हम सोच नहीं सकते, बिना विकारों के समाप्त किए हम सोच नहीं सकते। हम ये कह सकते हैं कि पर्युषण आत्म जागृति का पर्व है, अपने आप पर अनुशासन रखने का पर्व है, ये विभाव से स्वभाव की ओर बढ़ने का पर्व है। सकल कषायों एवं पापों, कषायों यानी काम क्रोध माया लोभ, और पाप यानी हिंसा झूठ चोरी और कुशील परिग्रह से विरक्ति का संकल्प करते हुए क्षमा, विनय, सरलता, समता, सद्भाव, सौहार्द एवं सहिष्णुता की अभिवृद्धि का पर्व है। प्राणी कहा है किसी ने कि अहिंसा का तात्पर्य क्या, कि प्राणी जगत के सब सुखी, निर्भय, निरोग, सुपात्र हो, कल्याण हो सबका, किसी को दुख ना किंचित मात्र हो, धन ज्ञान प्रभुता शूरता का यदि मिला संयोग हो तो विश्व के कल्याण हित इसका सदा उपयोग हो। जब अहिंसा होगी तो मैत्री भाव जगत में मेरा सब जीवों से नित्य रहे, दीन दुखी जीवों पर मेरे उर से करुणा स्रोत बहे, दुर्जन क्रूर कुमार्ग गतों पर क्षोभ नहीं मुझको आवे, साम्य भाव रखूं मैं इन पर, ऐसी परिणति हो जाए। इसीलिए दशलक्षण के व्रत उपवास ये करने के बाद हम अंतिम दिन अगर मान लीजिए श्वेतांबर संप्रदाय है तो संवत्सरी के रूप में विश्व मैत्री दिवस मनाते हैं, और अगर मान लीजिए वो दिगंबर संप्रदाय है तो क्षमा का वो दिन मनाते हैं। इस प्रकार श्वेतांबर लोग MichammiDukkdam के नाम से वो अपने पापों के बोझ को कम करना चाहते हैं, और जो दिगंबर हैं वो खमत खमावना के नाम से इसको करते हैं। दोनों में थोड़ा सा अंतर है। MichammiDukkdam में तो केवल ये है कि हमने कह दिया, सामने वाले ने स्वीकार किया या नहीं किया, हमने हमारी तरफ से वो क्षमा मांग ली, लेकिन जब खमत खमावना आता है तो उसमें अपन ने भी किया और सामने वाले ने भी उसे स्वीकार किया, ये बहुत फर्क है। एक जगह प्रबुद्ध लेखक ने लिखा कि कुंडली में शनि, दिमाग में मनी और जीवन में दुश्मनी, तीनों हानिकारक है। हम दुश्मनी को हटाएं, हम विश्व मैत्री को जगाएं और इसको रखें। रविंद्र जो बहुत बड़े संगीतकार हुए हैं, उन्होंने हिंसा के ऊपर एक बहुत ही बढ़िया गीत लिखा है, जो मैं यहाँ पर प्रस्तुत करने का लोभ संवरण नहीं कर पा रहा हूँ।
बिल्कुल सुनाइए आप।
कि हिंसा पीड़ित विश्व राह महावीर की तकता है, अरे वर्तमान को वर्धमान की आवश्यकता है। वर्तमान को वर्धमान ही ऐसे व्यक्ति हुए हैं, विशिष्ट व्यक्ति हुए हैं, जिन्होंने अहिंसा पर बहुत जोर दिया है। क्यों करें, क्या करें, आज अनाचार हो रहा है, एक दूसरे देश पर धावा बोल रहे हैं, आपके पूरे लड़ाकू विमान खड़े हुए हैं, सरहद पर रात दिन अशांति हो रही है, कई आपके कहना चाहिए सैनिक मर गए हैं। क्यों? क्योंकि इन सबका जो है हिंसा से संबंध है। आगे देखिए कितना बड़ा लिखा है कि हिंसा पीड़ित विश्व राह महावीर की तकता है, वर्तमान को वर्धमान की आवश्यकता है। कि पापों के दलदल में फंसकर धर्म सिसकता है, पापों के दलदल में फंसकर धर्म सिसकता है, वर्तमान को वर्धमान की आवश्यकता है। क्यों आवश्यकता है? आज की बात करें अपन। हिंसा के बादल छाए संसार पर, सर्वनाश को दुनिया खड़ी कगार पर। नई शास्त्रों में अब शस्त्रों में होड़ है, मानवता रोती है अपनी हार पर। अब वो जमाने गए जब सैनिक आपस में आमने सामने आएंगे और लड़ेंगे। अब तो कमरे में बैठे बैठे ही सारा सर्वनाश होने के भी साधन जुट गए हैं। नई शस्त्रों में अब शस्त्रों में होड़, मानवता सर्वनाश पर दुनिया खड़ी कगार पर। नई शस्त्रों में अब शस्त्रों में होड़ है, मानवता रोती है अपनी हार पर। कि jain धर्म ही, क्योंकि यह हिंसा में है, jain धर्म ही पथ भूलों को समझा सकता है। हिंसा पीड़ित विश्व राय महावीर की तकता है, वर्तमान को वर्धमान की आवश्यकता है। जब तक अहिंसा नहीं आएगी, जितने भी हम जो देख रहे हैं, ये रोग भी अगर हम देख रहे हैं, ये महामारियां जो अपन देख रहे हैं, ये सब हिंसा से पीड़ा की वजह से हमें दुख झेलने पड़ रहे हैं। इसीलिए पर्युषण में अहिंसा, सत्य, मैत्री, विश्व मैत्री इनका प्रमुख भाग है, प्रमुख रोल अदा है।
बिल्कुल सही फरमाया आपने कि आज के सामाजिक परिप्रेक्ष्य में पर्युषण पर्व लोगों के लिए प्रेरणा है, मार्गदर्शन है, अहिंसक जीवन शैली को अपनाने के लिए बढ़ता हुआ एक कदम है। पर्युषण पर्व जप, तप, साधना, आराधना, उपासना आदि कई प्रकार के अनुष्ठानों का अवसर है। इस दौरान jain अनुयायी कई प्रकार के व्रतों के माध्यम से शारीरिक, मानसिक व वाचिक तप में स्वयं को पूरी तरह समर्पित कर देते हैं। तो आप थोड़ा सा इस बारे में हमको बताइए कि इस पर्व में तपस्या का कितना महत्व है।
निशा जी, मैं चार लाइन में सारी बात कहूं आपको कि ऊंचे कुल में जन्म लेने से कोई महान नहीं होता, ऊंचे कुल में जन्म लेने से कोई महान नहीं होता और लाखों का धन कमाने से कोई गुणवान नहीं होता। संसार में महती आवश्यकता है तप, तपस्या और संयम की। केवल डिग्रियां प्राप्त करने से कोई विद्वान नहीं होता। अगर हम पर्युषण पर्व को दो भागों में बांटें तो यहाँ ये उपयुक्त होगा।
बहुत बढ़िया,
पहला भाग वो तपस्या का है। पर्व के दो हिस्से होते हैं, उसमें पहला हिस्सा तपस्या, पहला हिस्सा आराधना का हिस्सा है और दूसरा हिस्सा तपस्या का हिस्सा है। पर्व के दौरान आठ दिवसीय आराधना व तपस्या का प्रावधान है। दान, शील, तप, संयम तथा भावों की आराधना प्रमुख है। सामायिक, स्वाध्याय, मौन, तप, प्रतिक्रमण आदि के कारण मन वचन काय के योग के द्वारा ये अनुकरणीय है। वो पर्व के दिनों में चिंतन मनन करके प्रायश्चित एवं शुद्धिकरण किया जाता है। और केवल शुद्धिकरण नहीं दस दिन के लिए, और ऐसा भविष्य के लिए संकल्प किया जाता है कि अब मैं इसकी पुनरावृत्ति नहीं करूंगा। मानसिक, वाचनिक, शारीरिक और आध्यात्मिक समायोजन करने का अवसर प्राप्त होता है। जरा देखें, तपस्या के रूप में एकासन, उपवास, शारीरिक शारीरिक जो व्याधियां हैं उसके लिए एकासन, उपवास, बेला, तेला, अष्टानिका, आयम्बिल, वर्षी तप के द्वारा शारीरिक, स्वाध्याय, सामायिक पठन के द्वारा, प्रायश्चित के द्वारा मानसिक और राग द्वेष का विसर्जन, यम नियम द्वारा ऊर्ध्व आरोहण, नए तत्वों एवं सूत्रों का वाचन, आत्म साधना, आत्म जागृति के द्वारा आध्यात्मिक एवं आत्म संयम का नया सवेरा प्राप्त होता है। रोग शोक पर प्रहार द्वारा मन को स्वीकार करते हुए इसमें इतना हो जाता है तपस्या में कि हमारे कर्मों की निर्जरा भी हो जाती है। तपस्या का महत्व आप सुनिए कि प्लॉट से भवन छोटा होता है। एक प्लॉट से भवन छोटा होता है, उस भवन से दरवाजा छोटा होता है, दरवाजे से ताला छोटा होता है और ताले से चाबी छोटी होती है और वो छोटी सारी चाबी पूरे भवन को कंट्रोल करती है। वो चाबी है मन की, वो चाबी है तपस्या की। इसमें हम अपनी मर्यादा बनाए। हमारे गुरुजी मुनि पुंगव सुधा सागर जी महाराज कहते हैं कि तप का तात्पर्य ये नहीं है कि आप सब छोड़ करके बैठ जाओ। उन्होंने बहुत अच्छी बात बोलते हैं वो कि खाओ पियो छको मत, खाओ पियो छको मत, बोलो चालो बको मत, बोलो चालो बको मत, अरे देखो भालो तको मत, देखो भालो तको मत, और चलो फिरो थको मत।
वाह।
आजकल ये मानते हैं कि हम तपस्या नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? चार लाइन देखिए। फिर एक कवि ने बहुत बढ़िया लिखी है, इतना बढ़िया कि जो मौत से डरते हैं, जो रोज मौत से डरते हैं उसे हम कायर कहते हैं। जो रोज मौत से डरते हैं उसे हम कायर कहते हैं, और जो बूढ़े होकर भी जीने की इच्छा रखते हैं उसे हम रिटायर कहते हैं। जो बूढ़े होकर भी जीने की इच्छा रखते हैं उसे हम रिटायर कहते हैं। जो जिंदगी में कुछ कर जाते हैं, हमारे महाराज मुनि महाराज जो त्यागी हुए महापुरुष जो बन गए, जो जिंदगी में कुछ कर जाते हैं उसे हम हायर कहते हैं, और जो जिंदगी भर कुछ नहीं करते फिर उसे हम एक्सपायर कहते हैं। ऐसे कि कबीरदास जी की बात हो जाए कि ज्यों की त्यों धर दी नीचे दरिया।
वाह,
पर बहन आज एक बहुत बड़ा दूषण आ रहा है, दोष आ रहा है कि इंटरनेट इतना घर घर में समा गया है कि इस त्याग तपस्या धर्म और जो दूसरी चीजें बढ़िया है उसको हम भूलते जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि आज इंटरनेट ने गिरा दिया है संस्कृति का रेट। इंटरनेट ने गिरा दिया है संस्कृति का रेट, तमाम बुराइयों को का बढ़ा दिया है वेट। स्वाध्याय संयम तपस्या से करते हैं युवा अब हेट। स्वाध्याय संयम तपस्या से करते हैं युवा अब हेट। अरे इसीलिए तो वर्तमान में बंद है मोक्ष का गेट।
क्या बात है, क्या बात है, वाह।
आपको बिना तपस्या के कुछ नहीं हो सकता। तपस्या क्या है? अंत में चार लाइन और इसके लिए बढ़िया कहूंगा मैं कि सोने में जड़कर जब हीरा आभूषण नहीं क्या। सोने में जड़कर जब हीरा आभूषण कहलाता है तो फिर वह सोने का नहीं, हीरे का कहलाता है। सोने में जड़कर हीरा जब आभूषण कहलाता है तो वह सोने का नहीं, हीरे का कहलाता है। काया, ये काया इंसान का सोना है, कर्म हीरा है, तप के निखार से ही सोने का मूल्य बढ़ता है। अगर इस सोने का, काया का मूल्य बढ़ाना हो तो बिना तप करे अपन कुछ भी नहीं कर सकते। ये तप का महत्व है। और तप का महत्व यही नहीं, छोटी छोटी बातों में तप का महत्व है। अगर आप एक सिंपल सा भुट्टा बेचें, वो दस रुपए में बिकता हो, और उसी भुट्टे को आप गैस पर जरा सेक लें या मान लीजिए कोयले में सेक लें, उसको तपा लें और फिर उसे बेचें, तो वही भुट्टा बीस रुपए का बिक जाएगा। आप देखिए तप का महत्व, तप से उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। इसलिए तप सर्वोपरि है।
वाह, क्या खूब, आपने तो बड़ी अच्छी उपमा दे करके तप का महत्व बताया है। बिल्कुल हम सब आपसे वाकिफ रखते हैं। अब थोड़ी देर पहले जैसा कि आपने KshamaYachana के बारे में जिक्र किया था कि पर्युषण पर्व के समापन पर अंतिम दिन श्वेतांबर समाज MichammiDukkdam कहकर और दिगंबर समाज उत्तम क्षमा कहकर एक दूसरे से KshamaYachana करते हैं। तो हम दिग-, हम जैनियों के लिए तो क्षमा वीरस्य भूषणम है, क्षमा वीरस्य भूषणम है। महान व्यक्ति ही एक दूसरे को क्षमा ले एवं दे सकते हैं। क्षमावणी के दिन सभी भीतर की राग द्वेष की गांठों को खोलकर पूर्ण में की हुई भूलों को क्षमा के द्वारा समाप्त करते हैं और जीवन को पवित्र बनाते हैं। तो ऐसी क्षमावणी को सभी धर्मों को नहीं अपनाना चाहिए ताकि कि सभी मानव मात्र का कल्याण हो जाए? आपके क्या विचार है इस बारे में?
देखिए, ये क्षमा तो पूरी धरती है, इस क्षमा के ऊपर सारे धर्म टिके हुए हैं। जिस दिन इस धर्म से क्षमा समाप्त हो जाएगी, उस दिन फिर धर्म बचने वाला नहीं है। इसीलिए क्षमा का बहुत महत्व है। क्षमा मांग कर क्षमा दान कर, दोनों बाहें पसार, धोले मन का मैल चलो पर्युषण में इस बार, ये गंगा दस धर्मों की लगा ले इसमें डुबकी, ये गंगा दस धर्मों की लगा ले इसमें डुबकी। एक प्रबुद्ध लेखक ने दो लाइन में सारी क्षमा को समझा दी है। बहुत सुनने की और समझने की बात है। To get and to give, To get and to give create many problems.
Yes,
देना और देना, to get and to give create many problem, so just double it, so just double it, forget
वाह,
की जगह फॉर। सुनिए फिर, बहुत ऊंची बात है ये, सारा सार है ये पूरे दर्शन का।
फॉरगेट
To get and to give creates many problems, but you just double it, forget and forgive, forget and forgive solve many problems. और यही तो उत्तम क्षमा है। हम करें, भूल जाएं, उसको माफ कर दें तो वो सही क्षमा होगी।
बिल्कुल
क्षमा करें और क्षमा मांग लें, जीत है इसमें हार नहीं। क्षमा वीर का आभूषण है, ये कायर का व्यवहार नहीं। देश देश को, जाति जाति को, व्यक्ति व्यक्ति को क्षमा करे। इतनी सूक्ष्म बात jain दर्शन के अलावा कोई नहीं लिख सकता है, जो प्राणी मात्र के लिए बात करता है। देश देश को, जाति जाति को, व्यक्ति व्यक्ति को क्षमा करे, अपने अपराधी को ढूंढ ढूंढ कर वो दिल से क्षमा करे। विश्व मैत्री का मूल मंत्र यह केवल शिष्टाचार नहीं, विश्व मैत्री का मूल मंत्र यह केवल शिष्टाचार नहीं, क्षमा वीर का भूषण है, ये कायर का व्यवहार नहीं। कायरता इसमें नहीं होगी। क्षमा में अपन क्या चाहेंगे, चार लाइन कह करके इसे समाप्त करेंगे अपन कि सुखी रहे सब जीव जगत के, सुखी रहे सब जीव जगत के, कोई कभी न घबराए, बैर पाप अभिमान छोड़ जग नित्य नए मंगल गाए, घर घर चर्चा रहे धर्म की, दुष्कृत दुष्कर हो जाए, ज्ञान चरित्र उन्नति कर अपना मनुष्य जन्म फल सबका है। उसका कद आपसे ऊंचा होगा, उसका कद आपसे ऊंचा होगा जो क्षमा से आपके सामने झुका होगा।
बिल्कुल
उसका कद आपसे ऊंचा होगा जो क्षमा से आपके सामने झुका होगा। अरे झुकेगा वही, झुकेगा वही जिसमें जान है। अकड़ तो मुर्दों की पहचान है।
सही कहा आपने,
झुकेगा वही जिसमें जान है, अकड़ तो मुर्दों की पहचान है। जब तेज नदी चलती है तो घास बहुत कोमल होती है, वो झुक जाती है, घास का कोई नदी नहीं बिगाड़ सकती। और जो ठूठ होते हैं वो खड़े रहते हैं अखड़ में, तो नदी उनको बहा करके ले जाती है। तो विश्व में अगर आपको सुख मनाना हो, शांति करना हो, एक दूसरे पर अत्याचार, अनाचार, दुराचार नहीं करना हो, तो एक ही है वो, वो है क्षमा, विश्व मैत्री, सबको क्षमा हम करें।
बहुत बढ़िया। तो आज हम सब मिलकर प्रण लेते हैं कि लेट्स फॉरगेट एंड फॉरगिव। इससे दुनिया की समस्त समस्याओं का समाधान हो जाएगा। आगे बढ़ते हुए, जैसा कि हम सबको पता है कि इन दिनों पूरी दुनिया कोरोना वायरस से जूझ रही है। इसके खतरे से हमारी धार्मिक भावनाओं एवं आस्थाओं को भी गहरी ठेस पहुंची है। इसमें सोशल डिस्टेंस इसमें सोशल डिस्टेंसिंग और सेल्फ आइसोलेशन के कारण लोग पूजा की जगहों से मुड़ रहे हैं। तो आप जरा बताइए कि क्या इस कोरोना महाकाल में धर्म व्यक्तिगत हो जाएगा? इस कोरोना महामारी का धर्म पर क्या प्रभाव पड़ा है?
जब पर्युषण पर्व की बात अपन करते हैं, जब सामान्य दिनों में कोई प्रोटोकॉल जब नहीं है और उस सामान्य दिनों में पर्युषण पर्व आते हैं, दस लक्षण पर्व आते हैं, तो हर एक व्यक्ति ये चाहता है कि वो इसमें विशेष रूप से भाग ले, विशेष रूप से पूजा करे, उपवास करे और दूसरी दूसरी बातें हैं वो भी करें। पर ये हमारा दुर्भाग्य है, दुर्भाग्य ये है कि ऐसे काल में हम हैं इस समय कि हम चाहते हुए भी नहीं कर सकते हैं। मार्च 2020 से लेकर के आज लगभग लगभग छह महीने हो गए और उस छह महीने में हमने जो सोचा वो कुछ भी नहीं कर पाए। कर तो पाए, लेकिन मजबूरी का नाम महात्मा गांधी रहा। कोरोना का इतना प्रभाव पड़ा कि हम भगवान के दर्शन नहीं कर पाए, गुरुओं की वैयावृत्ति नहीं कर पाए, अपने आत्मा का विकास नहीं कर पाए। सरकार भी क्या करे, वो कहते हैं जान है तो जहान है, इसलिए क्या किया उसने, जिन मंदिर बंद कर दिए, भगवान के दर्शन बंद कर दिए, पूजन अर्चना द्रव्य चढ़ाना बंद कर दिया, अभिषेक बंद कर दिए, गंधोदक देना बंद कर दिया, सैनिटाइजेशन शुरू हो गया और जहां पर ज्यादा लोग जाते हैं वहां पांच सात लोग ही आने लग गए। हाथ धोना, घंटा नहीं बजाना, इन सबकी भक्ति और धर्म पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। क्यों पड़ा है? क्योंकि आदमी जो चाहता है कि सुगंध के बिना पुष्प, काम तो कर रहे हैं अपन, ऑनलाइन भी कर रहे हैं, वर्चुअल भी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी सुगंध के बिना पुष्प, तृप्ति के बिना प्राप्ति, ध्येय के बिना कर्म और प्रसन्नता के बिना जीवन व्यर्थ है। जब तक आदमी प्रसन्न नहीं है तब तक वो बिल्कुल व्यर्थ है। अपराधियों की तरह आज हम धार्मिक क्षेत्र में अपना जीवन बिता रहे हैं। अनेक भक्तों पर केस लग गए, थाने में रजिस्ट्रेशन हो गया और अपमानजनक स्थितियां पैदा हुई। घर में एक सदस्य व अनेक बीमार पड़े, कईयों ने अपनी जान भी गंवाई और जीवन के प्रति एक डर पैदा हो गया। जबकि धर्म तो डर को निर्भय में करता है। मैंने छह लाइन लिखी है, उसको आप अवश्य सुने कि समय बना है कठिन, समय बना है कठिन, विश्व में कोरोना का ये दुष्काल, सभी गतिविधि हुई लॉकडाउन, जीना प्राणी बेहाल, क्वारंटाइन करो निजातम को रहकर घर में श्रीमान, बाहर नहीं भीतर रहो, तुम भी तर जाओ धीमान, विषय विकारों को छोड़ो और आइसोलेट करो आत्म, शील चाहे प्रतिकूल दशाएं बन जाए सुंदरतम क्षण। प्रतिकूलता और अनुकूलता आती रहती है। एक जगह लिखा है कि अगर प्रतिकूलता आ भी जाए तो उससे घबराने की जरूरत नहीं है। हमारे मुनि, मुनि सुधा सागर जी ये कहते हैं कि ये जो सुख के दिन है और दुख के दिन है, ये दोनों ही चले जाएंगे। एक ने पूछा कि बताइए कि आप कैसा शब्द बोलें कि मैं खुश हो जाऊं, तो सुख के दिनों में तो वो बोल गया कि ये भी चले जाएंगे, और दुख के दिनों में बोल गया ये भी चले जाएंगे।
बिल्कुल सही।
तो सुख और दुख दोनों आते हैं, ये चले ही जाते हैं। पल कोई भी बिन जिंदगी के ना जाए, ये विनती है जिनराई, सुन लेना सुन लेना सुन लेना। जिंदगी परिवर्तन से बनी है, परिवर्तन अवश्यंभावी है, होगा, घबराए नहीं, स्वीकार करें। हम ये भावना बहा सकते हैं आज और इसे समाप्त कर सकते हैं कि होगा ये साल पहले से अधिक खुशहाल, होगा ये साल पहले से अधिक खुशहाल। इस प्रकार हम जो आत्म केंद्रित जो पर्व है और जो ये हमारे उन्नति के जो पर्व हैं उसका हमने वो किया। उसमें हम सबको जिन जिन्होंने किया है उनको बहुत बहुत बधाई भी देते हैं, उनका धन्यवाद भी अदा करते हैं कि उनका ये जो शक्ति है, उनका जो सामर्थ्य है, उनकी जो क्षमता है, वो दिनों दिन बढ़े और ऊर्ध्वगामी होती जाए। ये बहुत है, उन्होंने कार्यक्रम हमारे रखा है, हमारी बात उन्होंने सुनी है, आपकी बात हमने सुनी है, बहुत अच्छा रहता है इससे। इसके लिए उनका भी और आपका भी बहुत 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 धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ।
बिल्कुल सही कहा प्रोफेसर साहब आपने कि ये समय भी गुजर जाएगा, दिस टू शैल पास, और बहुत जल्दी हम कोरोना वायरस से अपने आप को मुक्ति कर पाएंगे, मुक्ति ले पाएंगे।
बरोबर,
मंदिरों में घंटियां फिर से घनघनाएंगी और हम पूजा अर्चना में फिर से रच बस जाएंगे।
बरोबर।
आज हमारी इस चर्चा में हमारे साथ थी जानी मानी हस्ती प्रोफेसर सुशील जी पाटनी, जिन्होंने की इतनी अच्छी जानकारियां देकर धर्म के बारे में और पर्युषण पर्व के बारे में हमारे को भक्ति के रंग में भी रंग डाला। साथ साथ हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं। Thank you so much.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
CityLive, a platform to sharing your thoughts.